Bigg Boss O T T की कंटेस्टेंट लिस्ट में कौन-कौन शामिल होगा, इस बारे में जानने के लिए हर कोई काफ़ी टाइम से इंतज़ार कर रहा है। कई मीडिया रिपोर्ट्स में कई अलग-अलग कंटेस्टेंट्स के नाम सामने आ चुके हैं। कई आने वाले टाइम पर सही हो सकते हैं तो कुछ गलत, लेकिन आज voot ने पहले कंफर्म कंटेस्टेंट का नाम ऑफिशियली बता दिया है और सिर्फ बताया ही नहीं, बाकायदा उसका प्रोमो भी शेयर किया है। वहीं शेयर किए हुए प्रोमो में जिस कंटेस्टेंट का नाम बताया गया है वो है NEHA BHASIN. NEHA BHASIN को कुछ लोग जानते होंगे तो कुछ लोग नहीं, लेकिन हम आपको अपने इस वीडियो में NEHA BHASIN के बारे में सब कुछ बताने वाले हैं। NEHA BHASIN का जन्म दिल्ली में पिता अशोक भसीन और मां रेखा भसीन के घर में हुआ था। नेहा एक हिंदू पंजाबी परिवार से ताल्लुक़ रखती हैं। उनका कबीला खुकरैन बिरादरी है जो खत्री पंजाबी समुदाय से है। नेहा के दो भाई बहन हैं, एक बड़ी बहन राशि और छोटा भाई अनुभव भसीन। उन्होंने अपनी school education Frank Anthony public school से पूरी की है। नेहा ने नौ साल की उम्र में अपना पहला singing competition award Mariah Carey's song Hero को जीता था। चूँकि वो एक बच्ची थी इसलिए वो हमेशा एक पॉप स्टार बनने की ख्वाहिश रखती थी। साथ ही अलग-अलग डांस को सीखने के लिए उन्होंने शामक डावर की डांस एकेडमी को ज्वाइन किया। उन्होंने उस्ताद गुलाम मुस्तफ़ा खान से शास्त्रीय संगीत को सीखा। नेहा अठारह साल की उम्र में रातों रात सनसनी बन गई जब उन्हें कोक we pop star द्वारा चुना गया, जो चैनल we द्वारा आयोजित एक नेशन वाइड टैलेंट शो है। इस शो में पांच गर्ल पॉप ग्रुप फाइवा का हिस्सा बनने के लिए नेहा को चुना गया था। जब नेहा ने दो हज़ार दो में कोक पॉप स्टार के लिए ऑडिशन दिया तो वह लेडी श्रीराम कॉलेज में भाग ले रही थी और चार अन्य लड़कियों के साथ उन्होंने भारत का पहला ऑल गर्ल्स वाइवा बैंड बनाने की प्रतियोगिता को जीता। दो हज़ार चार में बैंड के टूटने के बाद नेहा ने बॉलीवुड फिल्मों और तमिल फिल्मों की म्यूज़िक इंडस्ट्री के लिए गाना शुरू किया। बॉलीवुड में उनकी पहली सफलता दो हज़ार सात में कुछ खास है गाना थी, जिसके लिए नेहा को दो हज़ार आठ में उनका पहला फिल्म फेयर नॉमिनेशन भी मिला।
युवान शंकर राजा द्वारा कंपोज्ड नेहा के पहले तमिल गीत पेसु गिरेन पेसु गिरेन ने नेहा को the Star Vijay award for the best playback singer जितवाया था। वहीं नेहा फिल्म फेयर और स्टार डस्ट दोनों पुरस्कारों से सम्मानित हैं। वहीं बात करें NEHA BHASIN की पर्सनल लाइफ की, तो NEHA BHASIN ने तेईस अक्टूबर दो हज़ार सोलह को इटली के टस्कनी में एक वेस्टर्न वेडिंग में म्यूज़िक कंपोज़र समीर उद्दीन से शादी की। वेल अब NEHA BHASIN को bigg boss O T T में देखना सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि वो एक प्रोफेशनल सिंगर तो हैं ही, साथ ही वो काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड भी हैं। आप नेहा को bigg boss O T T में देखने के लिए कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो उसे लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह की अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि अगर आप बेल आइकन दबाना भूलें तो हमारे हर लेटेस्ट अपडेट आपसे छूटे।